क्या आप भी मेरी तरह period pain से परिशान हो जाती और उससे चुटकारा पाने के लिए medicines लेनी पड़ती है तो मैं आपके लिए लाई हूँ एक ऐसी remedy जो आपके दर्द को होने ही नहीं देगी और अगर हो रहा है तो चुटकियों में भगा देगी यकीन मानिए दोस्तों मैं भी इस दर्द से बहुत परिशान रही हूँ फिर किसी ने मुझे इस remedy के बारे में बताया तो मुझे तो इससे काफी आराम मिला तो मैंने सोचा इस drink को मैं हर उस लड़की से share करूँ जो मेरी तरह period pain से परिशान रहती है तो आयए मैं बताती हु इसको बनाना कैसे है पहले हमें चाहिए होंगे दो चुवारे जिनें हम छोटे चोटे टोकड़ों में कात लेंगे इसके जगा पे आप खजूर मत लीज़ेगा छोआरे ही चाहिए तो यहां मैंने चुवारे छोटे टुकडों में काट लिये हैं दूसरे इंग्रीडियेंट हमें चाहिए होगा आधा चमच हल्दी पाउडर फिर हमें चाहिए होगा आधा चमच मोटी सौफ फिर हमें चाहिए होगा एक या दो इलाइची का पाउडर अगर आपके पाउडर नहीं है तो आप एक इलाइची ऐसे ही डाल दीजे तो आईए दोस्तों अब हम चलते हैं अपनी रेसिपी तैयार करने पहले हमें चाहिए होगा डेड़ ग्लास तूद इसे मैंने एक बटन में रख दिया है और बॉयल होने के लिए छोड़ दिया है अ एक ग्लास दूद में हो जाए इसको दीमे आच में ऐसे ही पकने दे अब इसमें डालेंगे अपना एक और इंग्रीडियंट जो है एक अंडा मैंने यहां एक अंडा लिया उसे तोड़ के अच्छे से फेट लिया है इसको एक नर्तक लगबग अच्छे से फेटना है आपक दूद को देखे फिर मैंने हाँ थोड़ा से अंडा डाला और उसको लगतार चलाया फिर थोड़ा सा डाला अगें उसको चलाया इस तरह से करना आपको अम आप सोच रहोंगे कि यार इसके अंदर तो अंडे की स्मेल आएगी कैसे पिया जाएगा तो ऐसा कुछ नहीं है द इसमें डालेंगे चोटा चमज बादाम का तेल यह बादाम का तेल हमारे दर्द को मिटाने में बहुत फायदमाद होता है अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी मैजिकल ड्रिंक रेडी है देखिए अगर आप उनमें से हैं जिनके पी रोने के दो चार दिन पहले से ही पे तीन दिन लगातार पीने से तो बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा और नहीं कोई मैडिसन लेनी पड़ेगी और हाँ इसे वो लोग भी पी सकते हैं जिनकी बॉड़ी में एकसर दर्द बना रहता है यह तनी जबर्दस रेमेडी है ना मेरी तरह इंशाल्ला आप सबको भी ब